दोस्तो आज कल EMI में शॉपिंग करना एक फैशन हो गया है हर चीज EMI में मिल जाता है और आज कल सेल का सीजन भी चल रहा है तो कई सारे लोग EMI में शॉपिंग कर रहे होंगे शॉपिंग कर भी चुके होंगे लेकिन कई सारे लोग जो बिना सोचे समझे शॉपिंग कर लेते हैं या EMI का option चूज कर लेते हैं कई बार उनका बड़ा नुकसान हो जाता है और purchase करने के बाद ये पता चलता है कि हमें फाइदा होने के बजाए तो हमें नुकसान हो गया आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे कि अगर आप अपने credit card का इस्तेमाल करके EMI में किसी भी चीज़ को शॉपिंग करने का सोच विचार कर रहे हैं तो कुछ ऐसे points हैं जो आपको ध्यान में रखना चाहिए अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपका यकी फाइदा ही फाइदा है नहीं तो फिर नुकसान हो सकता है तो क्या points है जो आपको फाइदा दिलवा सकता है आपको EMI पर नुकसान से बचा सकता है वो सारे points आज हम बारी-बारी से discuss करने वाले हैं तो point number one जो है वो है कि आप एक comparison कर लें कि आपका जो EMI में purchase करने जा रहे ह वो आपको फाइदा मंद होगा या फिर आप direct full amount payment करेंगे वो आपके लिए फाइदा मंद हो अगर आपको full amount payment करके purchase करने में फाइदा नजर आता है तो फिर मैं suggest करूँगा कि आप full amount payment करके ही purchase करें लेकिन हो सकता है आप यह कहें कि भाई हमारे पास तो credit card है cash नहीं है तो हम कैसे करें तो देखिए अगर आपको full amount payment करने पर फाइदा मिलता है तो आप अपने credit card से पैसे को अपने bank account में transfer कर सकते हैं और इसके लिए आपको मात्र 1 या 2 या 2 से 3% का आपको extra charge देना पलता है जो कि बहुत ही minimum सा amount बनता है आप amount को transfer करके अपने bank account में ले लेते हैं औ और जब bank account से direct full amount payment करके अगर shopping करते हैं तो आपको अगर discount मिलता है तो discount तो मिलेगा ही मिलेगा इसके साथ साथ आप full payment करके ही shopping कर लेते हैं तो यहाँ पर EMI का जो जंजट होता कम से कम यह खतम हो जाएगा point number two कि online जब भी आप shopping करने के बारे में सोच विचार कर रहे हैं वो भी अगर EMI में तो एक बार interest rate का comparison जरूर देखे क्योंकि अलग-अलग bank को का अलग-अलग interest rate होता है अगर किसी का 10,000 रुपा total amount बनता है with interest तो हो सकता है किसी और bank का वो 10,500 बन जाए किसी तीसरे bank का हो सक कि एक बार comparison कर लेंगे तो आपको पता चल जागा कि कौन सी bank हमें बढ़िया और कम interest rate पर EMI का option दे रही है और अगर वो card आपके पास नई भी है तो आप अपने friend, relative या किसी से भी ले करके purchase कर सकते हैं payment तो आपको करना है तो भाई आपसी understanding इतना तो होती ही यही कम से कम कि ह हम भाई repayment हर महिने महिने कर देंगे और लोग कर भी लेते हैं बड़े असानी से लेकिन अगर फाइदा होता है तो ही Point number 3 जो आपको ध्यान में रखना है वो यह कि बड़े समझदारी से आपको EMI का tenure choose करना है भाई 3 महिने का ले, 6 का ले, 9 का ले, 12 का ले, कितने महिने का EMI हम बनवा ले, कितने महिने का EMI हम ले ले अब ये सारा कुछ depend करेगा हमारी उपर कि क्या हम 3 महिने में सारे amount को divide करके payment कर पाएंगे EMI wise या फिर हम 6 महिने में कर पाएंगे, 9 महिने में कर पाएंगे, या हमारे पास fund हर महिने महिने इतना आ जाएगा कि हम इसका repayment कर पाएंगे, अगर आपका fix source of income है, जैसे माल लेजे salary आती है, माल लेजे कहीं से आपका fix amount आपके daddy देते हैं, या कोई भी देते हैं, अगर fix amount आता कारानवश, एक भी EMI को default कर देते हैं, या miss कर देते हैं, due date cross कर जाते हैं, तो फिर एक penalty लगता है, penalty पर GST लगता है, और GST पर फिर interest लगता है, तो मिला जुला करके आपका बड़ा नुकसान हो जाएगा, तो इसलिए बहुत ध्यान से EMI का tenure choose करना है, कि भाई, हमारी कितन महीने में total EMI को repayment कर पाएंगे, point number 4 जो आपको धियान में रखना है, वो ये, कि online shopping पर कहा पर आपको अच्छा instant discount देखने को मिल रहा है, अच्छा instant discount का मतलब ये हुआ कि आज कल sale का दौर है, sale चल रहा है, आज कल Amazon Pay Flip Card पर कहीं से भी आप अगर कुछ purchase करते हैं, credit card को use करके तो अलग-अलग credit card का वहाँ पर discount है, तो ये चीज़े आपको धियान में रखना है कि जो card आपके पास है, क्या उस पर instant discount है, अगर instant discount होता है, तो आपको वो discount का benefit वहाँ पर मिल जाता है, और अगर आपके पास वो card नहीं है, तो फिर आप वही तरीका अपनाएंगे कि अप no cost EMI, बिल्कुल, अगर no cost EMI का option आपको कहीं पे भी मिलता हो, तो मैं suggest करूँगा कि सबसे पहले option आपको यही वला रखना चाहिए, कि no cost EMI जिस card पर मिलेगा, हम उसी से purchase करेंगे, card arrange करना तो फिर आपको वही तरीका अपनाना पड़ेगा, कि दोस्त, friend या office में job करते हैं, तो कलिक बहुत सारे लोगों के पास credit card अश्कल मिल जाता है, तो वहाँ से ले करके आप EMI में purchase कर सकते हैं, no cost EMI होगा, तो आपको EMI का कोई extra post नहीं देना पड़ेगा, जो total amount बनता है, वही amount आपको देना पड़ेगा, ठीक है, तो यह जो EMI में purchase करने के लिए, जो last के 14 औ purchase कर लेंगे, क्योंकि उससे आपको अच्छा खासा फाइदा हो जाएगा, एक तो instant discount, दूसरा no cost EMI, यानि कि जो EMI पर extra interest लगता, वो भी आपका यहाँ पर बचत हो जाता है, तो यहाँ पर आपको double फाइदा हो जाता है, तो इसे लिए बहुत जरूरी होता है, कि अगर पड़ता है, चाहे वो जितना भी नुकसान हो, तो आई होप कि आप लोग को यह समझ में आ गया होगा, कि credit card से EMI में purchase करने से पहले आपको किन-किन चीजों पर ध्यान देना है, किन-किन बातों को ध्यान में रखना है, ताकि आपका नुकसान ना हो, बलके फाइदा ही फा झाल